यूपीएससी का रिजल्ट एक मर्तबा फिर Giridih के लिए खुशियों की सौगात लेकर आया है। Giridih की बेटी नाजिया परवीन ने देश की सबसे बड़ी और प्रतिष्ठित परीक्षा में सफलता हासिल करना सिर्फ अपने परिवार का बल्कि पूरे Giridih का मान बढ़ाया है। इस बड़ी सफलता के बाद Giridih लौटी नाजिया के भंडारीडीह स्थित घर में उत्सव का माहौल है। बधाई देने वालों का तांता लगा हुआ है। खुशियों भरे इस माहौल में नाजिया से लगातार जो अपील है वो भी की जा रही और लगातार उन्हें बधाइयां दी जा रही हैं।
सेवा आयोग द्वारा आयोजित सिविल सेवा परीक्षा 2023 का परिणाम घोषित हो चुका है। इस परीक्षा में शामिल कई अभ्यर्थी सफल हुए हैं। अब वो दिन नहीं रहे जब माना जाता था कि बेटियां बोझ होती हैं। अब बेटियां बोझ नहीं बल्कि वो नूर हैं जिसकी रोशनी से ना सिर्फ उसका परिवार बल्कि पूरा समाज प्रकाशित हो रहा है। उनके हौसले अब उड़ान भर रहे हैं और जब हौसले बुलंद होते हैं तो कामयाबी कदम चूमती है। इन्हीं सफल अभ्यर्थियों में से एक Giridih की होनहार बेटी नाजिया परवीन है। नाजिया परवीन यूपीएससी में 617वां रैंक लाकर अपने परिवार समेत जिले का मान बढ़ाया है। आइए हम बात करते हैं नाजिया परवीन से। kashish news में आपका स्वागत है।
Thank you sir.
नाजिया जी, आप हमें ये बताइए कि आपने जब यूपीएससी का एग्जाम दिया और रिजल्ट निकला तो आप कैसा महसूस कर रही थी उस टाइम?
सर लाइक बहुत ज़्यादा डाउट था माइंड में कि स्ट्रेस भी था, एंजाइटी भी था कि इस बार क्या होगा। बट जब रिज़ल्ट आया और finally I saw my name in the list तो काफ़ी खुशी हुई थी उस वक्त।
आज की जो युवा पीढ़ी है जो एग्जाम की तैयारियां कर रही हैं, यूपीएससी एग्जाम की अगर कोई तैयारी कर रहे हैं तो उनको किस तरह तैयारी करना चाहिए जो वो सफल हो सके?
अ, अगर मैं यही कहना चाहूँगी, अगर आपने तैयारी शुरू की है तो आप प्रीलिम्स की तैयारी करें और साथ में थोड़ा मेंस को भी देखते हुए चलें। और काफ़ी मेंस के लिए तो आपके पास हर टॉपिक पे नोट्स प्रॉपर होने चाहिए और प्रीलिम्स में आपका मोटिव होना चाहिए कि आप कट ऑफ क्रॉस कर पाएँ।
नाजिया जी, आपका kashish news में इतना टाइम देने के लिए धन्यवाद।
Thank you sir.
और एक बार कशिश परिवार की ओर से फिर से आपको मुबारकबाद।
Thank you sir, thank you.
kashish news के लिए Giridih से मैं नफीस अजहर।